स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो Future Friday में। आज हम लोग बात करेंगे Tesla Cybertruck जिसका Delivery हुआ है उसको समझते हैं। तो Promise क्या किया था, क्योंकि समझिए आप किसी को उसी के बात पे जज कर सकते हैं। अगर वो बोलता कि मैं ये करके दूंगा तो आप उसी के हिसाब से जज करोगे ना। तो इनका Promise क्या था, ये नया हुलुलुलु करेंगे, नया पिकअप ट्रक डिज़ाइन होगा जो बेस्ट एवर पिकअप ट्रक होगा, जो बिच स्लैप कर देगा बाकी सारे ईवी ट्रक्स को, जो कि अभी 3 है मार्केट में, और वो सब खिलौना लगेंगे इसके सामने। ठीक है, ये हल्ला की। अब इसका स्पेक्स जो अनाउंस किए स्टेज पे विथ वीडियो प्रूफ, मैं नहीं कह रहा हूँ, वीडियो में है, नीचे लिंक भी दे दिया, वो वीडियो हटा दिया गया है लेकिन बहुत लोगों ने आप <laughs> डाउनलोड करके फिर से अपलोड कर दिया। 500 माइल्स का रेंज के बारे में बात, प्लस ठंडे दिमाग से 500 माइल्स प्लस, यानी कि हमारे लिए 800 किलोमीटर से ऊपर जाएगा। ठीक है, 800 किलोमीटर से ऊपर इलेक्ट्रिक रेंज देगा। ट्राई मोटर सेटअप होगा, यानी कि, अ, दो मोटर पीछे वाले एक्सल को चलाएगा, एक मोटर आगे वाला, मतलब ये बड़ा ऊटपटांग है। हाँ, ऐसा किया हुआ है टेस्ला में, बहुत सारे कार में ये सिस्टम अवेलेबल है। कोई ऑड है लेकिन ज़्यादा हुआ नहीं है, पॉसिबल है। ठीक है, ये ट्राई मोटर सबसे नॉर्मल चीज़ है इसका। और इसका दाम होगा मैक्सिमम, जो ये ट्राई मोटर होगा सारा फंक्शंस देगा, वो सेवेंटी थाउजेंड डॉलर का होगा। और इसका पिकअप जो है 0 टू 60 इन 2.9 सेकंड, यानी 3 सेकंड में 0 टू 60 कर देगा, जो कि इतने भारी पिकअप ट्रक के लिए बहुत भरपुष्ट आउटपुट है। और ये कब हुआ था? ये हुआ था नवंबर 2019 को, यानी कि आज से 4 साल पहले। और इसका उस टाइम, मतलब जब पैसा लेना शुरू किए उस टाइम क्लेम था कि प्रोडक्शन जो है 2021 में स्टार्ट होगा। जनरली प्रोडक्शन का मतलब होता है कि हमने फैक्ट्री बना लिया है, प्रोडक्शन यानी कि हम मशीन अब मतलब टेस्टिंग वेस्टिंग सब हो गया, अब बस हम लार्ज, अ, प्रोडक्शन करेंगे और फिर धीरे धीरे आपको देंगे। तो वर्स्ट केस में जैसे मान लीजिए मारुति मैंने लिया है गाड़ी, अ, ये क्या बोलते हैं, एस्प्रेसो लिए थे, जब लॉन्च हुआ था, हम मतलब लॉन्च के कुछ ही दिन बाद हम लोग लिया, मतलब पहला बैच ही में ही हम लोग लिए हुए थे। तो कंपनी जब बोलती है प्रोडक्शन से आपका वो सिर्फ Delivery का टाइम होता है, मतलब हाँ ऑब्वियसली लॉजिस्टिक्स है कि हाँ इतना पीस बने, उसको पैक किया जाए, शिप किया जाए, टाइम लगता है, लेकिन वो साल में नहीं होता, वो महीनों में होता है। इसीलिए बोला जाता है प्रोडक्शन अगर क-, कंपनी बोल रही है, जैसे टाटा कोई नया मॉडल रिलीज करना चाहता है तो उसका सारा चीज़ कर लेंगे, जब वो बोलेंगे हम प्रोडक्शन तब करने वाले, उसका मतलब है कि सब प्रोडक्शन के बाद आप, अ, मतलब कुछ ही दिन, मतलब प्रोडक्शन के बाद कुछ ही दिन में आपको मिल जाना चाहिए। तो 2021 तो ये Promise था। इसमें सेल्फ स्लाइडिंग डोर होगा जो आपका पीछे का व्यू बंद कर देगा और आप मनाओगे कि कैमरा चलता रहे, जो कि अभी तक किसी प्रोटोटाइप में नहीं दिखाया है। अ, मतलब, अ, जहाँ रियर व्यू मिरर होता है, जो एम के बी एच डी को मॉडल मिला था रिव्यू करने के लिए, उसमें तो है भी नहीं रियर व्यू मिरर। तो लॉजिक, उसके अंदर पीछे आप पिकअप ट्रक बना देंगे, मतलब ये क्वाड बना देंगे, उसको चार्ज करेंगे, बुलेट प्रूफ ग्लास जो कि वहीं पे लॉल हो गया। तो Promise ये किए थे कि 500 माइल्स यानी कि 800 kilometre tri motor set of seventy thousand dollar zero to sixty two point five second में, और ये Delivery कर देंगे 2021 में। पैसा लेना शुरू कर दिया, मैं क्लियर करना, जब तक आप पैसा नहीं ले रहे हो हुलुलुलु है। आप किक स्टार्टर हो तो बात अलग है। यहाँ पे एक कंपनी है जो 20 साल से चल रही है, अब ये नहीं कह सकते कि हम स्मॉल स्टार्टअप हैं, ये है, ये रियल कंपनी है, रियल पैसा उठा रहे हैं और क्लेम कर रहे हैं, ठीक है। ये Promise उन्होंने कर दिया। अब बात करते हैं Delivery क्या हुआ। तो Delivery के टाइम में जो लोग इसका Delivery वीडियो देखेंगे, मतलब मैं लाइट क्यों नहीं था, जानबूझ के किया गया, तो बहुत भद्दा दिखता है गाड़ी रियल लाइफ में, मतलब जो प्रोडक्शन आया गया उसमें भी पैनल गैप्स हैं, बहुत ज़्यादा ख़राब दिखता है। तो लाइटिंग इसीलिए जब Cybertruck का एक्चुअल क्लेम कर रहे थे तो पूरा लाइटिंग लेज़र शो हुलुलुलु, जब इलॉन मस्क एक्चुअल Delivery करने पे आ रहे हैं तो सारा लाइट बंद। तो अब रेंज कितना है, थ्री हंड्रेड ट्वेंटी माइल्स कर दिया गया रेंज घटा के, यानी कि 500 किलोमीटर। 800 से ऊपर चल रहे थे, ये 500 से नीचे उतर गए हैं। और दाम जो है डबल से ज़्यादा हो गया, यानी कि जो मैक्सिमम वेरिएंट है जिसका दाम मैंने आपको कंपेयर किया सेवेंटी थाउजेंड डॉलर था, उसका बेयर मिनिमम प्राइस आ रहा है one hundred and twenty two thousand dollar, यानी कि दाम आपका डबल हो गया, आपकी कैपेबिलिटी जितना पे आप हुलुलुलु कर रहे थे वो सारा आधा हो गया। और अच्छा चांसेस है कि पिकअप भी उतना अच्छा नहीं है, पिकअप दे सकते हैं, पिकअप पॉसिबल मतलब मुश्किल नहीं है, लेकिन चांसेस बहुत कम है कि पिकअप दे पा रहे हैं। तो अब रहा बात की सबसे इंपॉर्टेंट सवाल जो आपको खुद पूछना होता है कि किसी कंपनी को जज करने के लिए आपको खुद से चेक करना हो ना कि इस कंपनी का टॉलरेंस मैं बर्दाश्त कर सकता हूँ कि नहीं, कि आपका समय का कीमत क्या है, क्योंकि Delivery जो है अभी तक चालू नहीं हुई है। बोले तो ये क्या था, ये इलॉन मस्क नया चूना पकड़ लिया है कि जब कुछ पीस फाइनली बन जाता है तो वही पीस को बेच के लोगों को मूर्ख बना कि Delivery अब कर रहे हैं। Delivery नहीं स्टार्ट हुआ है, वो उन्हीं के वेबसाइट पे, उन्हीं के जगह पे जहाँ पे वो पैसा ले रहे हैं, delivery might happen by 2024। मतलब माइट तो मैं थोड़ा ऑप्टिमिस्टिकली रियलिस्टिक डाल दे रहा हूँ, लेकिन उन्होंने कहा 2024 में आपकी Delivery स्टार्ट होगी, ये हो चुका है 2023 में। और जो लो एंड है, इसीलिए मैं ट्रिपल मोटर वाले पे फोकस कर रहा था, जो लो एंड है जिसमें सिंगल मोटर है, या आई थिंक डबल होगा ये, इतना हैवी चीज़ के लिए डबल मोटर मिनिमम चाहिए, वो 2025 में उसका प्रोडक्शन स्टार्ट है। ये सिर्फ चूना लगा है। मतलब सोच लीजिए, अनाउंस जो किया था और Delivery के बीच में उन्होंने कहा कि भैया 2 साल मान लीजिए, मैं आपको बफर दे देता हूँ कि जो प्रोडक्शन बोले थोड़ा सा खींच देते हैं, 2 साल होना चाहिए, चलो ठीक है, आपने दाम दुगना कर दिया, कैपेसिटी घटा दी, कैपेसिटी इतना घटा दी जो कि काफ़ी लोग कहे कि भैया ये भी ये रियल लाइफ में नहीं देने वाले हैं, उसके बारे में हम लोग आगे डिस्कशन करेंगे। तो रहा बात कि आपने दाम डबल कर दिया है और आपके कैपेसिटी आप ही के क्लेम से जिसके बेसिस पे आपने मेरे से पैसा लिया था वो आधा कर दिया, तो यानी चौगुना बुरा डील मेरे को मिल रहा है। जो काफ़ी लोग बोल रहे थे कि ये पॉसिबल नहीं है, ये बनाने जितना हल्ला कर रहे थे पॉसिबल नहीं है, आपने दाम डबल कर दिया, परफॉर्मेंस आधा कर दिया, ऑब्वियसली पॉसिबल नहीं है।
तो ये ऐसी बात हो जाएगी कि टाटा नैनो का हॉर्स पावर आधा कर दिया जाए और उसका दाम तीन लाख कर दे। लोग बोले भैया ये इसका क्या फ़ायदा हुआ? तो वही Delivery, ये कहने को Delivery हुआ है, कुछ ही पीस हैं, मतलब प्रोडक्शन से लाइन नहीं ऐसा हो रहा कि हज़ार हज़ार पीस निकल रहा है। बहुत खुशकिस्मत रहे तो एक सौ पीस होगा, इसीलिए कुछ ही पीस देखने को मिल रहा है। इंडिविजुअल पीस देखेंगे अभी भी कुछ ही है, और इसीलिए उन, उन्हीं के साइट पे 2024, 2025 ऐसे लिखा हुआ है। तो अब बात करते हैं इसका लीगैलिटी का। ये काफ़ी जगह पे शुद्ध illegal है, शुद्ध, अशुद्ध illegal नहीं, एकदम शुद्ध illegal है, क्योंकि ये समझिए यूरोपियन यूनियन मार्केट को ये छू नहीं सकते। यूरोपियन यूनियन में बहुत व्हीकल सेफ्टी पे ध्यान दिया जाता है। हम लोग इंडिया में भी आप लोग देखते हैं ना, बहुत बार स्कैम होता है कि टाटा हो चाहे मारुति हो, ये सब जो गाड़ी बाहर भेजती है, आ, मतलब ईयू में, उस सब का सेफ्टी स्टैंडर्ड बहुत हाई रहता है, इंडिया में बहुत कम रहता है। ऐसा क्यों? पता है हम लोग गरीब हैं, ज़िंदगी सस्ती है, हम लोग ऐसा चाहते हैं ना कि गाड़ी का एक्सीडेंट हो, गाड़ी का आ, मतलब कुछ नहीं बिगड़े, हम लोग हाथ पैर टूटे कोई दिक्कत नहीं है। इसीलिए इंडिया में गाड़ी में क्रम्पल जोन दिया जाता है तो सब लोग कंप्लेन करने लगते हैं। सब मैन्युफैक्चर को पता है, इंडिया में सबको पता है कि भैया आपका जान का कोई कीमत है नहीं, गाड़ी बचना चाहिए। सबको ऐसा गाड़ी चाहिए कि सर गाड़ी भिड़ा देना हम दीवार से, दीवार टूट जाए, हम ऊपर चले जाएं, लेकिन गाड़ी को कुछ नहीं होना चाहिए। तो ईयू ऐसा नहीं, ईयू में है कि भैया आपका पेडेस्ट्रियन क्रम्पल जोन होना चाहिए, यानी कि गाड़ी का जितना भी आप आउटर स्ट्रक्चर देते हैं, बाय द वे ये यूएस में भी है, आ, मतलब उतना रेगुलेट नहीं करते लेकिन है कि गाड़ी का कोई भी बाहर से जो स्ट्रक्चर है उस पर कोई गिरेगा ही, कोई ना कोई भिड़ेगा ही, कैसे उसको मतलब डैमेज कम किया जा सके। और इस पर काफ़ी रिसर्च हुआ है। आप बीएमडब्ल्यू को देखते हैं किसी इंडियन गाड़ी से भिड़ता है, बीएमडब्ल्यू का क्रिम्पल होता है, वो इसके लिए क्रिम्पल हो रहा है, वो बनाया गया है कि बच्चे, क्योंकि बच्चे ही सबसे ज़्यादा भिड़ते हैं और बच्चे सबके लिए कीमती होते हैं, तो सबको है कि भैया गाड़ी को थोड़ा सा डैमेज होने दो, कोई दिक्कत नहीं, अगर बच्चे बच सकते हैं या प्रोबेबिलिटी ऑफ सर्वाइवल बढ़ सकता है करो, तो लॉ में है। तो इस तरह का स्ट्रक्चर जहाँ पे शुद्ध एंगल है जो आपका हड्डी को चकनाचूर कर देगा, आपका बॉडी को स्प्लिट कर सकता है, वो सब सीधा अलाउड नहीं है। और क्रम्पल तो होगा ही नहीं, वो स्टील जितना हल्ला कर रहे हैं स्टेनलेस स्टील, क्रम्पल होगा नहीं, उनको बहुत थिन स्टेनलेस स्टील चाहिए होता है जो स, अ, कर सके, और जनरली इसीलिए स्टील से बना जाता है, स्टील क्रम्पल भी बहुत आसानी से होता है। ये सब बहुत सीरियस टेस्टिंग है आपकी गाड़ी की बॉनेट की, सब ब्रांड में करना पड़ता है, क्रम्पल जोन कहता है, इसमें है ही नहीं। और उसका वही समझिए कि थिक स्टेनलेस जो बना दे रहे हैं कि वो नॉन फायर सेफ भी हो जाता है, यानी कि गाड़ी में कई बार एक्सीडेंट्स होता है, हम लोग 100 साल से गाड़ी चला रहे हैं, सबको समझ में आया गाड़ी परफेक्ट नहीं होता है, एक्सीडेंट्स होता ही है, चाहे वो ह्यूमन एरर से हो, माल फंक्शन से हो, किसी दूसरे के एरर से हो, तो आपको हमेशा गाड़ी ऐसे बनाना है जो वर्स्ट केस सिनेरियो में भी आदमी को जिंदा रखे। इंडिया में नहीं, इंडिया में है कि सर आदमी ऊपर चला जाए कोई दिक्कत नहीं, गाड़ी बचना चाहिए, नहीं तो हम लोग गाड़ी का शिकायत करेंगे। तो वहाँ पे वैसा नहीं है, वहाँ पे आपका गाड़ी ऐसा होगा कि अगर उलट गया, आग भी लग गया, तुरंत आके फायर ब्रिगेड निकालेगा। कई बार होता है कि गाड़ी पलटने पे दरवाज़ा फंस जाता है, नहीं खोल सकते आप, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, काट के निकाल दिया जाएगा। अगर आप थिक स्टेनलेस स्टील से बना देंगे, काट के नहीं निकाला जा सकता, यानी कि डोर जैम के केस में जो कि होता है, हर गाड़ी को डिज़ाइन करना पड़ता है, इसीलिए देखिए मतलब एयरलाइंस में भी कि जो इमरजेंसी एस्केप है उसमें हमेशा टेस्टिंग की जाती है, फिफ्टी परसेंट डोर आपका काम नहीं कर रहा है, वो हमेशा ऐसे ही टेस्टिंग की जाती है। तो इस गाड़ी में अगर आप हैं, कोई भी एक्सीडेंट हो, कोई दूसरा ही आपको ठोका, आपका कुछ भी हुआ, और ये मत बोलिए ओ ये पलटेगा नहीं, सर ट्रक मारेगा ना ये पलट जाएगा, खाई से गिरेगा पलट जाएगा। वो समझना बहुत ज़रूरी है कि एक्सीडेंट कभी आप एक्सीडेंट को मत बोलिए कि ऐसा नहीं होगा। ट्रेन पलट जाता है सर, ये सब बच्चों के खेलने की चीज़ है। तो जब वो पलटा, आप क्या करोगे निकालने के लिए? कुछ नहीं। इसको काटने के लिए जो मतलब होता है ना जॉज ऑफ लाइफ, वो काम ही नहीं कर पाएगा इसको। तो वहाँ से भी फायर सेफ नहीं। और रहा बात इसमें इलेक्ट्रिक बैटरी है, आग लगा भगवान बचाए, फिर क्रैश ही होगा। और ये समझिए, ये हम लोग आ, मतलब खासतौर पे रेसिंग इंडस्ट्री बहुत खून बहाने के बाद सीखी और मैं एक्चुअल लोगों ऊपर जाते हुए की बात कर रहा हूँ। शुरू शुरू में गाड़ी जब बनाते थे हॉर्स पावर बहुत कम होता था, तो बहुत स्लो स्पीड में एक्सीडेंट होता, कोई टेंशन नहीं है। जैसे जैसे हॉर्स पावर बढ़ने लगा इंजन का, लोगों ने गाड़ी को मजबूत बनाने लगा कि वो हैंडल कर सके, लोग ज़्यादा ऊपर जाने लगे। बाद में समझ में आया काफ़ी लोगों काफ़ी लोग ऊपर जाने के बाद, चाहे वो आप फार्मूला वन देख लो, चाहे आप जी टी सीरीज़ का रेस देख लो, लमांस देख लो, जो भी देख लो, सब में ब्लड बाथ हुआ था जब तब जाके समझ में आया कि गाड़ी क्रैश होना चाहिए तब आदमी बचेगा। तो गाड़ी को ऐसा बनाइए गाड़ी पूरा बर्बाद हो जाए। इसीलिए आजकल के एफ वन क्रैश में सीरियस इंजरी नहीं होती है। एक्सीडेंट होता है गाड़ी स्वाहा, लेकिन सीरियस इंजरी बहुत कम होती है। तो इस तरह के केस में जो गाड़ी डिज़ाइन है, इसका जो फ्रंट क्रम्पल है, क्रम्पल ही नहीं हो रहा ढंग से, क्योंकि है नहीं, क्रम्पल के हिसाब से बनाया नहीं गया है। तो अंदर लोग जो है वो साफ हो जाएंगे और हर कोई यही कहेगा देखो गाड़ी में डेंट नहीं आया, इसलिए सर आदमी ऊपर चला गया। तो वही समझिए कि ये गाड़ी इस तरह का बनाना, जो बुलेट प्रूफ आर्मर डिज़ाइन वो हल्ला कर रहे हैं, वो ऑक्यूपेंट्स के लिए ख़तरनाक है। और रहा बात ये बुलेट प्रूफ वाला जो बात है, बहुत ही शर्मनाक है, क्योंकि ये बुलेट प्रूफ नहीं है, बोले बुलेट तो दिखा रहा है। पहली बात ये सारे सब सोनिक राउंड हैं, सुपरसोनिक नहीं है, यानी कोई भी थोड़ा सा भी लॉन्गर बैरल रहा उड़ा देगा। दूसरी बात, आधा से ज़्यादा जितने मैंने प्रोजेक्टाइल्स देखे हैं जो टेस्ला के हाई स्पीड फुटेज में, सब अन, ये है अनशील्डेड है। आजकल कोई अनशील्डेड प्रोजेक्टाइल नहीं यूज़ करता जिसमें खुला लेड मिले। लेड कॉपर से कोट किया रहता है, कोट नहीं मतलब उसकी कॉपर जैकेट रहता है, वो वाला आर पार चला जाएगा। और आर्मर पियर्स, और मैं सब सोनिक की बात कर रहा हूँ, सब सोनिक जो नॉर्मल लोग यूज़ करते हैं वो आराम से इसके आर पार चला जाएगा। और रहा बात, आप बुलेट प्रूफ हल्ला करना, उसको क्लेम करना, उसको दिखाना, वो बहुत खतरनाक बात है। ये ये सेफ सेफ नहीं आता, ये मतलब माल प्रैक्टिस में चला जाता है। क्योंकि अगर आपको बुलेट प्रूफ नहीं दिखाना है, मतलब आप क्लेम नहीं कर रहे हो कि बुलेट प्रूफ नहीं है, तो कर क्यों रहे हो? ये यूएस में थोड़ा सा लॉ में है कि आप थोड़ा रिस्पॉन्सिबल अपने लिए खुद हो। ईयू में तो ये सब अलाउड ही नहीं करेंगे। जैसे बोले ईयू में सबसे पहले लॉ लगाया गया था कि भैया ये आप सेल्फ ड्राइविंग यहाँ ट्राई भी नहीं कर सकते, और हाँ जर्मनी तो सीधे बोला आप एडवर्टीजमेंट से हटाइए सेल्फ ड्राइविंग तो। और बाय the way USA भी अब आ गया कि भैया ये सेल्फ ड्राइविंग बोल के चूना लगा रहे हो, ये कब तक चलेगा? तो ये है ही नहीं रेजिलिएंट। एक शीट के भरोसे आप नहीं चल सकते। और कोई भी ढंग का मॉडर्न वेपन रहा विथ कॉपर जैकेट, अच्छा चांसेस इसके आर पार चला जाएगा। राइफल तो टच ही नहीं करना, राइफल बोलेगा भाई हटो हटो, हुलुलुलु कर रहा, राइफल सीधे बोलेगा हटो। यानी कि सोनिक राउंड जो भी है, सब सोनिक वाले भले रोक ले, वो भी इसीलिए शॉर्ट गन है, बक शॉट नहीं दिखा है, बर्ड शॉट है, बक शॉट नहीं है। बक शॉट रहता है तो छेद के निकल जाता। तो वही बोल रहा हूँ, illegal है, सीधा illegal है, क्योंकि ये मतलब आप लोग को लगता है इंडिया की गाड़ी की क्वालिटी ख़राब है, ये इंडिया की <laughs> टेस्टिंग फेल कर जाएगा। और आग लगने पे तो, तो भूल ही जाइए, गलती से भी डोर जाम हुआ किसी भी कारण से, भगवान बचाए आपको। और बोल रहे हैं डोर एक्सटर्नल चीज़ से जाम हो सकता है ना, कई बार होता है एक्सीडेंट्स में गाड़ी दो चीज़ के बीच में फंस गया है, तब क्या करेंगे, काट के ही निकाला जाता है। इसीलिए सारे फायर ब्रिगेड्स के पास टूल रहता है काट के निकालने वाला, इसको तो काटने में ही जान निकल जाएगा। तो वही समझिए, ये शुद्ध illegal है। सिर्फ नीश केसेस में जैसे होता है ना कि इंडिया में आप कमर्शियल व्हीकल में सीट बेल्ट नहीं चाहिए, नॉर्मल व्हीकल में चाहिए, कमर्शियल में नहीं चाहिए, वो वाली बात हो जाती है। ये illegal है, शुद्ध illegal है। अब बात करते हैं Cracks का। रहा बात कि मैं पकड़ रहा हूँ तो क्या बाकी लोग नहीं पकड़ रहे, बात है कि अब काफ़ी लोग पकड़ रहे हैं। अब जो इलॉन मस्क का जो हुलुलुलु था वो अब लोगों का थोड़ा क्रैक हो रहा है कि वहाँ पे अब जो स्टॉक्स आप देखेंगे ये उतना ऊपर नहीं जा रहा जितना जा रहा था। शुरू शुरू में काफ़ी हाइप, ओए होए होए, क्या ट्वेंटी ट्वेंटी में जो लोग इस इलॉन का स्टॉक खरीदे होंगे क्या पैसा प्रिंट किए होंगे, और इसका मैक्स था ट्वेंटी ट्वेंटी वन में। लेकिन अब जो है धीरे धीरे सब लोग का हो रहा है कि सर आप हल्ला बहुत करते हो, Delivery कुछ नहीं देते हो, एक भी Promise आपका डिलीवर नहीं हुआ है। तो अब जो है अब पैसा जो है डिकचिक डिकचिक होने लगा, काफ़ी डाउन होने लगा। और जितनी बार भी ये इन्वेस्टर कॉल करते हैं डाउन घट जाता है, बहुत थोड़ा सा वो अप हो जाता है, और जो फिर से नेक्स्ट इन्वेस्टर कॉल होगा जो कि हर तीन महीने पे होता है, फिर से घट जाता है। तो वही बोलो पीक से बहुत नीचे आ चुके हैं, और चांसेस है कि वो आ, मतलब कहा जा रहा है कि टू हंड्रेड डॉलर का से नीचे रहे कॉन्स्टेंटली, टू हंड्रेड से अभी ऊपर है थैंकफुली, टू हंड्रेड से नीचे गए तो सीरियस रिस्क में पहुंच जाएंगे, अ, क्योंकि कंपनी का कैश फ्लो सब बहुत मैनेज करना पड़ता है। तो वो अब उतना नहीं है, जो पैसा पहले प्रिंट कर रहे थे वो अब नहीं है। और लोग, लोग को नुकसान हो रहा है, मतलब कि आपने कंपनी हो, आपने ट्रक के लिए डिपॉजिट डाल दिया, ट्रक बोलता है कि सर हम दो साल में आ जाएंगे, चलो तीन साल, आप थोड़ा सा अपने साइड भी बफर रखोगे, ठीक है चलो तीन साल, पाँच साल से आया ही नहीं है और पैसा भी वो रिटर्न नहीं कर रहे, तब तो आप फंस जाओगे। तो वही वाले बहुत लोग का। और रहा बात टेस्ला की सेल्फ ड्राइविंग के चक्कर में बहुत लोग का एक्सीडेंट हुआ, बहुत लोग ऊपर चले गए, ऊपर यानी चले गए, टिकट कट गया। और रहा बात टेस्ला हमेशा हाथ धोना था, हम तो नहीं बोले थे सेल्फ ड्राइविंग, हम तो स्टार मार्क लगा के ना छोटा सा लिख दिए थे एकदम माइक्रोस्कोपिक लैंग्वेज में कि आपको हाथ हमेशा होना चाहिए स्टीयरिंग में, उसी पे लॉन्च सूट चल रहा है अभी। काफ़ी लोग ऊपर जा चुके हैं, लाइक एक्चुअल डेथ हुआ है। अब रहा बात कि उसमें इतना डेथ क्यों हो रहा है, अ, बात है कि बहुत सारी और कंपनी भी सेल्फ ड्राइविंग बनाई, लेकिन सबके पास बुद्धि है, उन्होंने समझा कि लाइडार के बिना नहीं गाड़ी बनाया जा सकता। इलॉन मस्क है ना कि हम ना वीड फूकेंगे, हम ना सोनार भी हटा देंगे, हम रेडार भी हटा देंगे, सिर्फ कैमरा पे चलेंगे, क्योंकि इंसान कैमरा पे चलता है। इसलिए सर इंसान एक्सीडेंट आंख के भरोसे करता है, आप आंख से ऊपर जाओ, आंख अगर कैमरा है तो कैमरा से ऊपर जाओगे ना तब ना आपको कुछ अच्छा मिलेगा। सारी ब्रांड्स को समझ में आ गया, लाइडार बहुत महंगा होता है, मैं क्लियर कर दूँ, सस्ता चीज़ नहीं है, महंगा है, लेकिन हर ब्रांड उसको स्ट्रगल करते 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 अब लाइडार्स का दाम कम हो रहा है, तो इसीलिए वो सब लिमिटेड ट्रायल रन तक पहुंच गए। रियल लाइफ में ओपन पब्लिक के लीगली जिसमें आपको हाथ नहीं लगाना स्टीयरिंग व्हील पे, वो गाड़ी वहां तक पहुंच गई है। अभी भी पॉलिश करना है, लेकिन वो तीन से चार साल के अंदर पॉलिश कर देंगे। इलॉन मस्क एक्चुअली बुरा कर दिया है, क्योंकि वो अब अल्ट्रासाउंड हटा रहे हैं, रेडार हटा रहे हैं, और ये क्लेम कर रहे हैं कि जो भी आपकी गाड़ी जाएगी सर्विसिंग के लिए तो डिसेबल कर देंगे। पुराने वाले में हार्डवेयर था, नए वाले में वो हार्डवेयर बंद कर रहे हैं।
क्यों? क्योंकि इलॉन मस्क को भूत चढ़ा है, उसका कोई इंजीनियर नहीं बोल रहा है, ये सब इंजीनियर सिर पिट रहे हैं भैया ये क्या कर रहे हो, लेकिन वो कर रहा है तो कर रहा है। तो अब काफ़ी लोग ऊपर जा चुके हैं, काफ़ी लोग पे एक्सीडेंट हो जाएगा और यूएस में भी जब कोर्ट केस चालू हो गया है तो मामला गंभीर है, हो गया। मतलब अब ना तो पैसा उतना ऊपर जाता है, ना तो अब लोग का कि आंख मूंद करके हम अपना जान दे देंगे आपके लिए, वो भी अब घटने लगा है। और फुल सेल्फ ड्राइविंग बोल रहे हैं कि बिना लाइडार के आप ये नहीं कर सकते और आप हटा रहे हो सारे सेंसर्स को, वो तो होना ही नहीं है। तो और इलॉन मस्क का खुद का कहना है, जो वो इन्वेस्टर मीटिंग्स पे कहता है, जो आपको फुल्ली अवेलेबल मिल जाएगा ऑनलाइन, कि अगर फुल सेल्फ ड्राइविंग नहीं अचीव कर पाता टेस्ला, टेस्ला खत्म हो जाएगा। क्या ये बात सच है? एब्सोल्युटली सच है। इलॉन मस्क सिर्फ डिल्यूजनल Promise पे भरोसे कंपनी चला रहा है, कंपनी में कुछ रियल मीट नहीं है कि अच्छा सर हमारा गाड़ी है उसमें हम ऐड कर रहे हैं, सर हमारा गाड़ी है ही नहीं। टेस्ला एज ए गाड़ी बहुत हल्का है, बहुत हल्का है। तो ये उनको पता है कि जितना कंपनी का वैल्यूएशन है वो तभी तक मेंटेन रहेगा जब तक ये चलता रहे। क्या बोलते हैं कि हमारा सेल्फ ड्राइविंग आ रहा है, ऑलमोस्ट आ रहा है सर, पहुंच गया है। लेकिन वो अब उल्टा चलना है क्योंकि वो एंटी इंजीनियरिंग हो गया है कि नहीं सोनार भी हटा दो, एकदम आई ऑप्टिकल पे चलो। इसलिए सर वो नहीं काम करेगा, आंख चौंधिया जाता है, आंख में कोहरा के आर पार आप नहीं देख पाते हो, कोई भी कैमरा नहीं देख पाता है। इसीलिए लाइडार यूज़ होता है, इसीलिए सोनार यूज़ होता है, इसीलिए रेडार यूज़ होता है। लेकिन इसका हम हटा देंगे सेंसर, इंसान जैसा चलाएंगे। इसलिए इंसान एक्सीडेंट करता है तभी तो लोग सेल्फ ड्राइविंग के पीछे भाग रहे हैं। और बैटरी रेंज, यहाँ पे अब दूसरी बात आ रही है कि वर्ड ऑफ माउथ, आप लोगों ने रिसेंटली ध्यान दिया होगा कि इनका सेल्स वॉल्यूम घटने लगा है। बोला ऐसा कैसे हो सकता है, इकोनॉमी रिकवर कर रही है लेकिन इनका सेल्स वॉल्यूम घट रहा है। वो बात ये हो रहा है कि अब वर्ड ऑफ माउथ खराब होने लगा है। ऐसा क्यों? ये मतलब इस साल में अब सामने आ रहा है कि कंपनी ने बहुत क्लेवरली क्या किया है कि बैटरी आप जब फुल चार्ज करते हो वो दिखाता है रेंज बहुत ज़्यादा, जैसे आपका दिखा दिया 300 माइल्स, ओए होए होए, बड़े बम बम। आप चलाओगे थोड़ा दूर तक चलाओगे वो 300 से एकाएक 250 उतर जाएगा, फिर थोड़ा और दूर चलाओगे और एकाएक वो घटा देगा 100 तक। और बाद में जब लोग एक्चुअली टेस्ट कर रहे हैं कि एक्चुअली मैं कितना दूर जा रहा हूँ, वो हमेशा कम है। और चूंकि वो डायरेक्ट नहीं कर रहा है कि सर आपका मतलब चार्जिंग स्टेशन में दिखा रहे हैं आप ड्राइव निकाले धड़ाक से घटा दिया, वो कर्व के साथ एडजस्ट करते जा रहे हैं। 50% के मार्क पे वो एक बड़ा एडजस्टमेंट करते हैं। वहाँ पे लोग नोटिस करने लगे कि सर ये क्या हो रहा है, मेरा 50% से 49% आ रहा है, धक्का मेरा ये रेंज घट रहा है। और उस पर लोगों ने कंप्लेन किया, लोगों को लगा कुछ डिफेक्ट होगा, क्योंकि अगर एकाएक आपका गाड़ी चला रहे हो सब चीज़ नॉर्मल चल रहा है और एकाएक रेंज आपका दिखा रहा है कि भैया 150 है और 150 से वो 95 आ जाए, बोले भाई क्या हो गया एक मिनट में। तो टेस्ला में सब लोग कंप्लेन किया। टेस्ला को पता था कि वो चूना लगा रहे हैं, तो उन्होंने लिटरली एक डिवीजन बना दिया टेस्ला के अंदर, कॉल करते हैं ना लोग, तो डिवीजन है कि सर ये इन लोग को चूना लगाओ, बोलो कि नहीं वो एक्सेप्टेड बिहेवियर है, आपका ड्राइविंग स्टाइल से अपडेट कर रहा है। ये बहुत स्मार्टली किया। लेकिन बात है कि आप इतना स्मार्ट हो तो पब्लिक मूर्ख है तो ये नहीं है ना। पब्लिक अब सीधा बोल रही है, अब जितने भी टेस्ला के ड्राइवर हैं सब बोल दे रहे हैं कि भैया, क्योंकि देखिए शुरू का कुछ साल में किसी को क्यों नहीं पता चला, बाद में सब कोई एंक्शस रहता है कि अरे यार बैटरी खत्म हो जाएगा तो क्या होगा, सब लोग पूरा साइकोलॉजिकली वो रहते हैं। लेकिन जैसे जैसे आप कंफर्टेबल होते हैं अपनी गाड़ी के साथ, ये बस एक गाड़ी है सर, जैसे तेल भराते हैं वैसे इसमें हम चार्ज कर देते हैं, आप उसके हिसाब से एडजस्ट कर लो। आप पर फैलाते हो कि अच्छा एक्चुअली लिखा हुआ है ना थ्री हंड्रेड माइल्स, चलो हम थ्री हंड्रेड माइल्स चलते हैं, तब पता चलता है भाई ये थ्री हंड्रेड तो था ही नहीं, टू फिफ्टी था। टू फिफ्टी भी ज़्यादा बता रहे हो, एक्चुअली बहुत कम है।
तो ये अब हो रहा है। अब वर्ड ऑफ माउथ जो है वो गाड़ी का नहीं हो रहा। आप लोग बहुत सारे जो कार सेल्स में जो खरीद लिए थे टेस्ला को कि इस रोल्स रॉयस जैसा इसका वैल्यू बढ़ेगा, ये हो गया, हो गया। और हर बार सौ बात की एक बात, आप इसको एसेंस में देखोगे एसेंस क्या है, वो हमेशा ओवर Promise करते हैं, कभी डिलीवर नहीं करते और फिर नया हाइप बना देते हैं। आपकी गाड़ी सेल्फ ड्राइविंग नहीं है, बाय लॉ आप पे केस चल रहा है, आपकी गाड़ी के अंदर लोग ऊपर जा रहे हैं, आप सेल्फ ड्राइविंग को फोकस करो ना कि सेल्फ ड्राइविंग कंप्लीट करते हैं। ये क्यों आ गया आपका टेस्ला बॉट, क्यों आ गया ऑप्टिमस? मतलब ये हमेशा आपका न्यूरल लिंक कहाँ चला गया? मतलब मैंने पिछले पाँच दस साल से आप डिटेल ट्रैक करो, हर जगह हमको यही मिलेगा कि ये अनाउंस कर देंगे और उसके बाद जब वो हाइप बना देंगे उसके बाद वो प्यार से गायब हो जाता है, डिलीवर कभी उस लेवल पे नहीं होता। इसीलिए मैं दाम और रेंज और बाकी सारी चीज़ भी कंपेयर कर रहा था। ये हमेशा अंडर डिलीवर करते हैं और जो डिलीवरी करते हैं वो अगर हाइप हटा दें तो एकदम बेसिक लगेगा, भैया ये तो बाकी कंपनी भी दे रही है। आपका फोर्ड लाइटनिंग जो है, आपका रिवियन जो है, ऑलमोस्ट वैसा ही है। और ऑब्वियसली वो सब गाड़ी एक्चुअली पिकअप ट्रक है तो ढंग से एक्चुअली यूजफुल भी है, ये बस फ्लफ है। तो अब लोगों को वो क्रैक दिख रहा है कि आप कह रहे थे कि हम ये हमारा रोबोट जो है रो-, दूसरे रोबोट का बनाएगा, प्रोडक्शन कहाँ है, प्रोडक्शन कहाँ है? और ये इसीलिए मैंने नीचे वो दे दिया है, अ, इन्वेस्टर कॉल, तो आप देख सकते हो कि अब सब लोग का थोड़ा वो क्रैक दिख रहा है कि बस हाइप पे हाइप चला रहे हो। मतलब एक होता है ना कि सर ये आपने बोला डिलीवर नहीं किया, चलो ठीक है होता है, कंपनी मिस करती है, ये आपने बोला नहीं डिलीवर किया, ठीक है, हर चीज़ में आपका वही है, over promise never deliver new hype, जहां लोग बोर होने लगते हैं नया हुलुलुलु। तो ये अब लोगों को दिख रहा है। अब बात करते हैं क्या इसमें कोई Penalty है? सीधा जवाब हाँ, Penalty है, क्योंकि लोग अपना पैसा और समय खो रहे हैं। आप दोनों में से कोई चीज़ वापस नहीं ला सकते। पैसा तो भले आप बोल दो कि मैं ज़्यादा कमा लूँगा, समय का क्या करोगे? जिन जिनके टाइम वेट में चला गया क्या करेंगे वो लोग? तो ये दिक्कत है। और दूसरी बात, ये जो ट्रक बना रहे हैं, ये ऑलमोस्ट जनरल मोटर्स ने जो ट्रक बनाया था, इसका क्या बोलते हैं, हमर का, वो कंपनी ओपनली बोल रही थी कि ये ओवर बिल्ट है, ये ओवर, ये मतलब हमारा डेमो ट्रक है कि हम लोग इलेक्ट्रिक व्हीकल बना सकते हैं, प्रैक्टिकल नहीं है। उनको भी पता था और इंजीनियर से बोल रहे थे कि हमें पुश किया जा रहा है कि सारी technology डेवलप कर लो, फिर हम लोग इसे रिफाइंड फिल्टर्ड प्रोडक्ट बनाएंगे। मतलब एक होता है ना ऑप्युलेंट काइंड ऑफ लाइक दिखाओ मेरा बड़ा है वो वाला, और फिर होता है सर रियल, थोड़ा रियल आ जाते हैं। तो वहाँ उस कंपनी में ये है कि ये दुनिया चेंज है सर, ये इतना ख़राब है कि इसका माइलेज पेट्रोल गाड़ी से ख़राब है। उन्होंने क्यों इतना ज़्यादा आपने भारी बना दिया, स्टेनलेस स्टील का पैनल यूज़ कर रहे हैं, शीट नहीं पैनल यूज़ कर रहे हैं, पूरा स्ट्रक्चर भारी है, लिटरली उसका गाड़ी का आधा से ज़्यादा एनर्जी गाड़ी को मूव करने में जा रहा है, ना कि ऑक्यूपेंट्स को, यानी लोड का नहीं है। तो वही बोल रहा है कि बहुत ही ख़राब इसका कार्बन फुटप्रिंट है। और रहा स्टील, स्टेनलेस स्टील महंगा है, स्टेनलेस स्टील उससे भी महंगा है, और उसको फॉर्म करना उससे भी कार्बन एक्स, न्यू एक्सपेंसिव है। किस लिए?
मतलब हम जैसे कई बार हम लोग एवोल्यूशन में कहते हैं कन्वर्जेंट एवोल्यूशन, यानी कि ये हर चीज़ में होता है, technology में भी होता है कि हर technology घूम फिर के ओलेड जैसा ही क्यों बन रहा है। बात है वही बेस्ट है। आप कहाँ से आते हो वो अलग बात है, आप एलईडी लगा के आते हो या सबस्ट्रेट पे ग्रो करके आते हो, कुछ भी करते हो वो अलग है, लेकिन आओगे वहीं, वही बेस्ट है, ठीक है। तो पिकअप ट्रक भी वही हुआ है कि हम लोगों ने 100 साल से बना रहे हैं, पिछले 50 साल से पिकअप ट्रक का डिज़ाइन क्यों नहीं चेंज हुआ? वो फाइन ट्यून्ड है, सब घूम फिर के वहीं पहुँचते हैं। उसको कॉस्ट इफेक्टिव बनाने के लिए, उसको यूजफुल बनाने के लिए घूम फिर के आप वहीं पहुँचोगे। तो सेम लॉजिक आता है, और उसको आप चेंज करने के लिए चेंज कर दोगे तो सर इलॉजिकल हो जाता है। और जैसे एग्जांपल दे, दूसरा एग्जांपल टेस्ला रोस्टर, आप लोगों को कितने लोगों को पता है टेस्ला रोस्टर उनके पहले थे जिसका उन्होंने मार्क टू बनाने का क्लेम किया था। उसके लिए फुल पैसा लिए है, मैं क्लियर करता हूँ, डाउन पेमेंट नहीं कि सौ डॉलर है, फुल पेमेंट उठाए थे, जो कि था two hundred fifty thousand dollar, बहुत बड़ा रकम 2017 में लिए थे। अभी भी कंपनी वेट ही कर रहे हैं। जो लोगों ने पैसा डाला ना, वो लिटरली ये पैसा इतना ज़्यादा है कि ये पैसा अगर हटा देते, मतलब इसको नहीं देते और इसको बेसिक म्यूचुअल फंड में भी डाल देते, पैसा प्रिंट कर रहे होते अभी मिलियन में। लेकिन वही वाली बात है कि हर कोई भूल जाता है कि Promise ये कर देंगे, डिलीवर करेंगे नहीं, और उसके बाद फिर नया हाइप, नया चीज़ देखो। इसका जब लोग थोड़ा ध्यान देने लगे, इसमें हम कोल्ड गैस थ्रस्टर लगा के इसे उड़ाने लगेंगे, इसलिए फास्ट एंड फ्यूरियस में भी इतना हुलुलुलु नहीं था। तो वही वाली बात रहती है। ये कब दिखाए थे ट्रक, और ये ट्रक वर्सेस जो एक्चुअल डिलीवर और जिसका रोज में हर रोड में आपको वीडियो मिल जाएगा कि भैया ये क्रैश कर रहा है, ये उसका बैटरी नहीं काम कर पा रहा है। बहुत ज़्यादा मतलब होता है ना प्रैक्टिकल बनाना, एक होता है हुलुलुलु बनाना। हुलुलुलु कोई भी बना देगा, बस रियल नहीं होता है। जैसे कि ये कब अनाउंस किए थे और अभी तक काउंट कर ले रहे हैं लोग कि सर छः पीस तो आपने अभी तक Delivery दिया है। तो ये एक रियल खतरा है जिसमें लोगों का पैसा जा रहा है, वो अब बोल रहे हैं, अब लोग अपना प्यार से पैसा निकालना शुरू कर रहे हैं। और हमको लगता है ये दूसरा कारण था कि टेस्ला वो किया, अपना चार्जिंग स्टैंडर्ड को ओपन कर रहा है कि गवर्नमेंट से सब्सिडी के पीछे इतना क्यों भाग रहे हैं। इसलिए दिख रहा है अब लोगों का वो जो कि सर आप कुछ भी कर लोगे, वो लोग कर लोगे, वो अब लोग थोड़ा सा हट रहे हैं। और इनका कोलैप्स रिस्क बहुत ज़्यादा है। और हर, मैं क्लियर करना चाहता हूँ, हर कंपनी में कोलैप्स रिस्क रहता है, चाहे वो टाटा हो, चाहे मारुति हो, चाहे वो होंडाई हो, चाहे टोयोटा हो, हर कंपनी में कोलैप्स रिस्क रहता है। लेकिन उसे मैनेज किया जाता है कि कम से कम रहे, कि भैया बुरा दिन आ जाए लेकिन हम टपक नहीं जाए। इसके केस में वो टपक जाने के पास रहते हैं हमेशा कि अब आज लोग अगर ये हाइप नहीं खरीदे हम टपक जाएंगे, आज ये हाइप नहीं बेच पाए तो टपक जाएंगे, क्योंकि Delivery तो किसी चीज़ का देंगे नहीं, वो Promise ओवर किया हुआ था और उस Promise के हिसाब से आपने पैसा उठाया था, वो Promise तो आप दोगे नहीं, दे ही नहीं सकते, लॉ ऑफ फिजिक्स अलाउ नहीं करता। तो ये एक सीरियस Penalty है लोगों के लिए। और मैं थोड़ा सा खुश हूँ कि अब कॉमन पब्लिक भी थोड़ा समझ रही है कि सर हल्ला आप ज़्यादा करते हो, Delivery कम करते हो, डिलीवर करो थोड़ा सा, थोड़ा Delivery करो। अब वो कि हम स्टार्टअप है, न्यू कंपनी, सर 20 साल हो गया आपको चलते हुए, 20 साल में आप भी गाड़ी अभी नहीं बना पा रहे हो, 20 साल में आप टाइमलाइन ठीक से नहीं दे पा रहे हो, अब आपका बंद होने का टाइम आ रहा है। तो ये इसीलिए उतना एक्साइटेड नहीं थे इसके बारे में, कोई भी नहीं है अब।
तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन Cybertruck के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने में, कुछ समझ में आया। अगर ऐसा है लाइक कर दे, दोस्तों शेयर कर दे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक दबा सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चलेगा कितना ना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा एक कमेंट लिखें, मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।